हालो प्रेंड्स तमारों स्वागेचे मारा कीचेन मा आजे आपड़े बना विश्यू सांज माटे के नास्ता माटे उपवास माँ खाई शकाई एवी चटपटी टीस्टी एवी एकदम छुट्टी रे एवी नवी रिते साबुदाना खिचडी पुदाना मां एक बना विश्यू तो तम्हे साबुदाना खिचडी बनाव ताजहाशों । पण एगदम छुट्टी छुट्टी नई बनती होय। साबूधाणा ने एक थी बे पाणी थी धोई पाणी नितारी अने एमा एक कप पाणी, जे वाट की थी तमें साबूधाणा लिधो ए जे एक वाट की भरी पाणी उमेरवानू छे. तो आटलू उपर रेशे, हवे आपड़े साबुदाणाने बे कल्लाक माटे साइड मा मुकी दैशू। तो एक थी बे कल्लाक माँ सारै वा पलडी जाई छे, तो बे कल्लाक पछी तम्हें जोई शको छो एकदम पाणी बिल्कुल नथी रहीू। अने साबुदाणा पण सोफ्ट थे गया छे, आरी ते उपर नीचे करी देवाना एक कल्लाक पछी, एटले साबुदाणा तमारे एकदम परफेक्ट एवा पलाड शे, तो साबुदाणा तयार छे, हवे साबुदाणा खिचडी बनावा आमा, आपड़े एक कप शिंग दाण आरी ते शिकवाना क्रिस्पी तमने लागे के थाई जाई, तो एक शिंगनो दाणो ले, अने फोत्रा चो एना इजीली निकली जता होई, तो शिंगना दाणा क्रिस्पी थाई गया छे, गयस नी आज बन करी, शिंग दाणा अने एक प्लेट मा काड़ी ठंडा थवा दैश तमरे जो त्रण बटेटा लेवा होई, तो त्रण पन लैश को छो, तो आरी ते अपड़े बटेटाने तेलमाओ मेरी अने सौफ थाई जाई, त्यां सुदी आपड़े अने सातलवाना छे, तो जे रित आपड़े बटेटानू कोरू शाक बनावे, अने काचा बटेटा ल खुल्ला सातल लेशु अने धाकी 3-4 मिनिट जेवा अपड़े अने थवा दैशु एटले बटेटा सौफ थेई जशे तो लगभग में 3-1 मिनिट जेवा खुल्ला सातल लेशु एटले बटेटा छे अपड़े जेवी फ्रेंच फ्राइस खाई रेया होई वो टेस्ट आवश तेल बिल्कुल नहीं पीवे तमये जिटलू तेल उमेरेऊ छे एटलू च तेल आरी ते साइड मा अलग रेशे अने हवे जे शींग ना दाना छे ए ठंडा थाई गया एटले मेना फूत्रा काड़े लिधा छे मिक्षेर अन ओन ओफ करी अने अतकचरो एनो भूकोरे वो शी बडेट आपन सौफ्ट थै अने सारे रीते सतलाई गया छे अपड़ेन एक प्लेट मा काड़ी लिशे अने हवे आज तेल मा एक टी स्पून थी थोड़ू पर जीरू मेरी जीराने कलर बदलाई त्या सुदी सातलाई लिशे अने हाँ जो तमे नोन स्टीक पेन नो वा परत तो तमारे एक टीबल स्पून बधारे तेल उमेर वू पडशे आमामे उमेर यू ना थी साथे अपड़े एमा बे लीला मर्चाना टुकडा में मोला लिधा छे अने साथे मिठा लिमडा ना पान उमेरी एक मिनिट जेऊ अपड़ेने आरीते स्लो फ्लेम पर सातलई लेशे अने गेसनी फ्लेम हवे स्लो ज राखी अने शिंग नो जे अतकचरो पावडर करियो छे ए उमेरी दैशू अने हवे शिंग ना पावडर ने त्रोण थी चार मिनिट स्लो टू मिडियम फ्लेम पर शेकी लेशू तो यहां खास ध्यान राखवानू छे अपड़ा साबुदा छुट्टा रे एटला माटे शिंग नो पावडर पेल्ला उमेरवानों छे अने साथे शिंग ना प्रमाण नू मिठू उमेरी शू तो एक चो थाई टीस्पून जेटलू मे उमेरी उछे मिक्स करी आने आरीते चलावता रै हुँएने थोडो हलको गोल्डन जेओ कलर हवे शिंग 1720 एटले 2 टीस्पून जेटली आदू मर्चानी पेस्ट तो में 1 टीस्पून उमेरियो मिक्स करी दैश्वू आने पाच्चु एक टीस्पून तो इह तमारे तमारा स्वात प्रमाणे आदू मर्चानी पेस्ट उमेरवानी छे मैं तिका लिल्ला मर्चा अने आ चुट्टू-छुट्टू मिश्रन रे ए रित आपड़े ने सातली लेशुू, तो आ रीत हवए तम्हें जोईशेको छो एकदम सारी रिते सत्र आई जाई, एटले पलाळेला साबुदाना, आ रीते तम्हें साबुदाना पलाशो, तो तम्हारों एक-एक साबुदाना छे, તમે ખીચડી ગમે રીતે તમે બનાવશો તો પણ છુટા જરેશે મિક્સ કરી દઈશુ એકદમ સારી રીતે તો અત્યારે સાબુદાણાનો કલર્ તમે જોઈ શેકો છો એકદમ વાઇટ છે આરી તે પાંચેક મેનીટ જેવુ થાય એટલે મીઠુ સાબુદાણા પ્રમાણેનું અળધી ટીસ્પુંં થી થોડુ ઉપર અને સાથે ત્રં ટીસ્પુન જેટલી ખાંડા ઇયા ખટાશને ગળ્પણ તમારા સવાત પ્રમાણે તમારે ઉમેર સાબુદાનાને થતા સાત એક મેનીટ જેવુ થઈં છે હવે આપણે જે સાતળયલા બટેટા છે એવુ મેરી દઇશું મીક્સ કરી દઇશું અને તમે જોએ શકો છો એકદમ પફેક્ટેવું એક પણ સાબુદાણો તમારો ચીપક્શે ની અને આરીતે હવેને થતા 7 મેનીટ જેવુ થયું છે તો હજી ધાકીને 3 મેનીટ જેવુ થવા દેવાનુ તો ટોટલ મે 10 10 મેનીટ જેવુ થવા દીધુ 10 મેનીટ જેવુ થાય એટલે એક લિંબુનો રાસની ચોવી દઇશું તો તો તમે જેટલુ થાય ગેઓ છે એમાં એક ટીસ્પુન શેકેલા જીરાનો પાવડર અડધી ટીસ્પુન મરીનો પાવડરો ઓમેરીશુ અને મિક્સ કરી દેશું તો ઇયા મરીનો પાવડર તમે વધુઓ ઓછો કરી શકો છો મિક્સ કરી દેશું અને એકદં ખીચડી બનાવી છે જો આ રીતે તમે ક્યારી સભુદાન ખીચડી નો બનાવી હોય તો આ રીતે ટ્રાઈ કરજો તમને